सो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग सब। स्वागत है आप सभी का biostudywithnikhil YouTube channel पे। सो गाइज, हम आपके लिए आज न्यू वीडियो सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है previous year question video series. तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है अपना बायोलॉजी का, उसके बेसिक्स वीडियो के पार्ट हमने अपलोड कर दिए है, वो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो, ठीक है। सो आज देखेंगे हम Previous Year Questions। सो आज देखेंगे हम MHT-CET के जो Previous Year Questions है, मतलब 2016, ठीक है, उसके बाद 15, 14, then 17, 18 and 19, even 20। तो ये सालों में जो क्वेश्चंस आए हैं, ये पूरे क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं, Previous Year Questions जो कि MHT-CET के अंदर आए गए हैं, ठीक है। तो गाइज आज हम चैप्टर फर्स्ट के Previous Year Question देखने वाले हैं जिसका नाम है reproduction in lower and higher plants. तो ये दो पार्ट होंगे ये वीडियो के, part first and part second. So part first ये अभी हम स्टार्ट करेंगे, पार्ट सेकंड जो है वो अगले वीडियो में देखेंगे। और टोटल इस चैप्टर के ऊपर हम 60 एमसीक्यू देखेंगे, Previous Year MCQ, जिसमें से थर्टी एमसीक्यू हम पार्ट फर्स्ट के अंदर लेंगे और 30 एमसीक्यू हम पार्ट सेकंड के अंदर लेंगे, ठीक है। तो गाइज अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो एंड उसके साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसको भी आप हिट करना ना भूलिएगा। उसके साथ ही साथ आप हमें INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हो, अगर आपको कोई भी डाउट है MHT-CET से रिलेटेड तो आप यहाँ पे बेझिझक पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा यूट्यूब चैनल, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप जिसके अंदर 6000 स्टूडेंट ऑलरेडी ज्वाइन है, आप ज्वाइन हो सकते हो। एंड इसके अंदर आपको नोट्स मिलेंगे, ये हमारे ये पीपीटी के, हमारे पीडीएफ्स के, हमारे नोट्स जो MHT-CET के लिए बनाए हैं वो भी नोट्स आपको वहाँ पे मिलेंगे। सो लिंक इन डिस्क्रिप्शन, तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। तो without wasting your time let's get started. तो सबसे पहला एमसीक्यू देखते हैं। ओके, सो ये सभी क्वेश्चंस पिछले साल में आए हुए हैं, मतलब जो MHT-CET के अंदर पूछे हुए हैं। ये एमसीक्यू अगर आप देखोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे टाइप्स के क्वेश्चन MHT-CET के अंदर पूछे जाते हैं एंड इस साल अगर ऐसा पूछा है तो अगले साल किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसका अंदाजा भी आपको लग सकता है, ठीक है। तो देखो बहुत ही इजी क्वेश्चन होते हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं होते, अभी आपको अंदाजा लग सकता है। देखो तो वीडियो को लास्ट तक देखना गाइस, तभी इसका जो है वो फायदा होगा। सो चैप्टर नंबर फर्स्ट का एमसीक्यू नंबर फर्स्ट जो कि ये motile zoospore are produced by, इस देखो यहाँ पे क्या है, मोटाइल जूस्पोर, क्या है, motile zoospore are produced by, कौन प्रोड्यूस करता है मोटाइल जूस्पोर, ठीक है। मोटाइल जूस्पोर किसके अंदर, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक टाइप है, असेक्सुअल, जिसके अंदर गैमेट्स फॉर्म नहीं होते। क्या नहीं फॉर्म होते, गैमेट्स, गैमेट्स फॉर्म नहीं होते, इसलिए वो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक टाइप है, वो है मोटाइल जूस्पोर। मोटाइल मतलब क्या, मूवमेंट करने वाले। जूस्पोर मतलब ये क्या करता है, एक ऑर्गेनिज्म, एक एनिमल ये स्पोर को प्रोड्यूस करता है। स्पोर माने क्या, एक छोटे छोटे ऐसे जो है वो स्ट्रक्चर्स जिसको हम स्पोर्स बोलते हैं, ठीक है, उसको हम बोलेंगे जूस्पोर। सो ये कौन प्रोड्यूस करता है, देखो सबसे पहला ऑप्शन है क्लैमिडोमोनास, बी है बैक्टीरिया, then then उसके बाद यहाँ पे B sorry B Penicillium, C bacteria and D amoeba. तो बताइए अभी इसका आंसर क्या है। तो हमने देखा था बेसिक वीडियो में हमने कवर किया था, ठीक है।
तो इसका आंसर है अपना क्लैमेडोमोनास। तो क्लैमेडोमोनास ये जो है इसका करेक्ट आंसर है, Chlamydomonas is the correct answer of question number first. Penicillium के अंदर क्या होता है, कोनिडिया फॉर्मेशन, अमीबा के अंदर बाइनरी फिजन, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है वो अलग अलग टाइप के होते हैं, लेकिन जो क्लैमेडोमोनास है, क्लैमेडोमोनास क्या है, एक अलगी है, क्या है, एक अलगी है जिसके अंदर मोटाइल जूस्पोर फॉर्म किए जाते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए। उसके बाद एक question number second, identify the sexual reproductive structure M in the following diagram. ये डायग्राम में से जो एम है इस, ये क्या है, आइडेंटिफाई करो इसको, ठीक है। सबसे पहले आप डायग्राम देख सकते हो अच्छे तरीके से, तो बताओ अभी ए जूस्पोर है, उसके बाद बी ऑप्शन बर्ड है, देन सी ऑप्शन जेम्यूल है, या फिर डी ऑप्शन कोनिडिया है, कोनिडियम, ओके कोनिडियम है। तो बताओ इसका आंसर। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा ईजी है, इसका आंसर है बी, ओके मतलब बर्ड। आपको पता है कि यहाँ पे जो रिप्रोडक्शन होता है, ये जो होती है ना, ये पेरेंट बॉडी होती है, पेरेंट बॉडी, ठीक है। बडिंग, बडिंग जो है ये असेक्सुअल टाइप की मेथड होती है जिसके अंदर क्या होती है, एक पेरेंट बॉडी होती है और उसमें से एक स्मॉल आउटग्रोथ आती है जिसको हम क्या बोलते हैं, बड, बड बोलते हैं। उसके बाद ये सेपरेट हो जाता है एंड दो, एक पेरेंट बॉडी एक न्यू इंडिविजुअल, मतलब यहाँ पे रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो ये समझ में आया। तो ऊपर में जो आएगा ना ये यम वाला स्ट्रक्चर, वो क्या होगा, बर्ड होगा, ठीक है। जूस्पोर नहीं होगा, बिकॉज जूस्पोर क्या होते हैं, मोटाइल होते हैं, और मोटाइल अगर होंगे तो उसको क्या होगा, फ्लैजेला होगा या फिर कुछ लोकोमोटरी ऑर्गन होंगे उसके ऊपर, यहाँ पे तो कोई नहीं है। और उसके बाद जो जम्यूल है, जम्यूल तो वो इस तरीके से फॉर्म होते हैं, यहाँ पे ऐसे ऐसा स्ट्रक्चर होता है जम्यूल का। उसके बाद जो कोनिडियम है ना वो न, बहुत ज़्यादा नंबर में होते हैं ऐसे एक के ऊपर एक, ठीक है। तो इस, ये इसका ऑप्शन क्या है, answer B. Then next question देखते हैं, question number three, which one of the following plant reproduced vegetatively by epiphyllous bud. So कौन सा नीचे का प्लांट, ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि इपीफाइलस बर्ड से क्या होता है, वो रिप्रोड्यूस होता है। इपीफाइलस बर्ड्स मतलब क्या, ये अगर वर्ड आपको समझ में आएगा तो आंसर भी आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे पहले इसका आंसर बताओ आप। सबसे पहले ए ऑप्शन है स्वीट पोटैटो, या फिर पोटैटो, ओनियन, या फिर कोलेंचो, ओके कोलेंचो। तो इसका आंसर क्या है, सो इसका आंसर है डी। क्या है इसका आंसर, डी इसका आंसर है। अब क्यों है वो भी बताता हूँ। सो इपीफाइलस बर्ड, फाइलस मतलब क्या होता है, leaves, leaves, okay. Vegetative reproduction मतलब क्या कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, देखो अभी लिखते हैं वेजिटेटिव, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, जिसके अंदर क्या होता है पता है आपको, वेजिटेटिव पार्ट से रिप्रोडक्शन होता है। वेजिटेटिव पार्ट्स, वेजिटेटिव पार्ट्स से क्या होता है, रिप्रोडक्शन होता है। वेजिटेटिव पार्ट्स कौन से होते हैं, लीव्स जो कि प्लांट्स के होते हैं, रूट, ओके, उसके बाद कौन सा होता है, स्टेम, ओके, उसके बाद और हम बोल सकते हैं कि root, stem, branches, okay branches, तो ये सभी क्या है, वेजिटेटिव पार्ट है, ओके। सो ये जो कोलेंचो नाम का एक प्लांट है, ठीक है, ये क्या है, एक प्लांट है, प्लांट, ये प्लांट के अंदर लीव्स से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, लीव्स से, लीव्स ऐसे इसके ऐसे लीव्स होते हैं। और ये अगर हमने ये सॉइल के अंदर डाल दिया इसको, ठीक है। सो यहाँ पे जो लीव्स है अगर हम उसको सॉइल के अंदर डालेंगे, ठीक है, पॉट के अंदर उसको लगा देंगे, तो ये जो लीव्स है ना वो लीव्स से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। कितनी अमेजिंग बात है। और ये लीव्स के ऊपर क्या आते हैं, ऐसे बर्ड आते हैं, ऐसे बर्ड आते हैं। और ये बर्ड कैसे होते हैं, वो आउटर पोजीशन पे होते हैं। आउटर पोजीशन को हम क्या बोलते हैं, ईपी, ओके। एंड ये लीव्स के ऊपर आते हैं इसलिए ईपीफाइलस, और ये बर्ड के जैसा है इसको हम, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ईपीफाइलस बर्ड, ठीक है। तो इसीलिए ये इसका आंसर ईपीफाइलस बर्ड के अंदर है कोलेंचियो, ठीक है। पोटैटो के अंदर क्या होता है, यहाँ पे ये रूट, यहाँ पे फ्रूट होता है, फ्रूट है कि नहीं, पोटैटो, उसके ऊपर बर्ड आता है, ईपीफाइलस बर्ड नहीं होता। उसके बाद स्वीट, स्वीट पोटैटो में भी वैसा है। ओनियन में क्या है, तो सिंपल में ये जो है उसके ऊपर बर्ड ही नहीं आता, ओके। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। देन ये जो क्वेश्चन है वो MHT-CET 2070 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। एंड जो क्वेश्चन नंबर सेकंड था वो KCET मतलब कि कर्नाटका CET 2019 के अंदर पूछा गया, एंड फर्स्ट वाला MHT-CET 2017 के अंदर पूछा गया है। तो आप देख सकते हो कि ये पिछले ईयर के क्वेश्चंस है। देन यहाँ पे अभी इसको मैं इरेज कर देता हूँ ताकि हमको अच्छे से समझ में आए, हम नेक्स्ट क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाए, ठीक है। तो इसको थोड़ा मैं इसको यहाँ पे इरेज कर देता हूँ। सो जो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 4, वो देखो, stock and scion are used in, मतलब क्या कि जो स्टॉक है एंड सायोन है ये किसके अंदर यूज किए जाते हैं। सबसे पहला है cutting, grafting, layering and micro propagation. तो बताओ अब ये किसके अंदर यूज किया जाता है, तो इसका आंसर है बी, ठीक है, ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग के अंदर ये यूज किया जाता है बिकॉज ग्राफ्टिंग ये ऐसी प्रोसेस होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, दो प्लांट्स को एक प्लांट बनाते हैं। मतलब क्या कि हमारे पास ऐसा पौधा है जिसको बहुत ज़्यादा आ, मतलब कि अलग टाइप का फल आता है, मीठा फल आता है, और ये एक पौधा है जिसको क्या होता है, बड़ा फल आता है, यहाँ पे मीठा फल आता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक पार्ट का नीचे, ये जो हमारा पेड़ है उसका नीचे वाला पार्ट लेंगे, ठीक है, और ये जो दूसरा हमारा पेड़ है उसका ऊपर वाला ऐसा पार्ट लेंगे, और ये दोनों को ऐसे काट काटेंगे जिसको हम परफेक्टली ज्वाइन कर सके, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको ऐसा परफेक्टली ऐसा ज्वाइन कर देंगे, ठीक है, ज्वाइन कर देंगे, यहाँ पे बीच में ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, ये वाला मतलब बड़े फल वाला प्लांट है, नीचे वाला जो मीठा फल, मतलब यहाँ से जो ब्रांचेस आएंगे उसे मीठे फल आएंगे और ऊपर में जो है बड़े फल आएंगे, मतलब दोनों को कंबाइन कर दिया। इसको हम क्या बोलते हैं, ग्राफ्टिंग। क्या बोलते हैं, ग्राफ्टिंग। और जो ग्राफ्टिंग में जो नीचे वाला मतलब कि जो ग्राउंडेड पार्ट होता है, ग्राउंड जमीन के अंदर होता है, वो जो पार्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, स्टॉक। क्या बोलते हैं, स्टॉक। क्या बोलते हैं, स्टॉक। एंड जो ऊपर का पार्ट होता है दूसरे प्लांट का, जो जिसके ऊपर हम उसको लगाते हैं, वो होता है सायोन, वो होता है सायोन, ठीक है, समझ में आएगा। तो ये ग्राफ्टिंग के अंदर यूज होता है, कटिंग के अंदर नहीं। कटिंग के अंदर तो हम सिंपल कौन सा भी प्लांट का पार्ट काट देते हैं और उसको ब्रांचेस काटते हैं और उसको जमीन के अंदर लगा देते हैं। उस, उसके अंदर सायोन एंड स्टॉक नहीं होता, उसके अंदर सिर्फ एक प्लांट का पार्ट होता है। यहाँ पे दो प्लांट के पार्ट होते हैं, जो पार्ट प्लांट का जमीन के अंदर है उसको हम स्टॉक बोलते हैं, जो जमीन के बाहर होता है जो कि हम उसके ऊपर लगाते हैं स्टॉक के ऊपर, वो होता है सायोन, ठीक है। तो ये समझ में आया। ये क्वेश्चन पूछा गया है W B G double E M two thousand fifteen, मतलब क्या कि West Bengal joint entrance examination, ठीक है।
तो ये 2015 के अंदर पूछा गया है। Then question number five, cambium is essential for grafting. Grafting के अंदर जो है मतलब ऐसा जोड़ने के लिए कैम्बियम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? बिकॉज क्या है इसका पीछे का रीजन? सबसे पहला cambia of both stalk and scion fuse together, cambia reproduce new leaves, then cambia reproduce new roots, then cambia help in the production of flowers. तो इसका आंसर है A, cambia of both stalk and scion fuse together. इसके जो कैम्बिया होते हैं ना वो फ्यूज हो जाते हैं, मतलब कि क्या यहाँ पे अगर ऐसा बीच में कैम्बियम है, ठीक है, तो इसका भी बीच में कैम्बियम फ्यूज होने को होना, तभी ये अच्छे से एक एज एक प्लांट वो वर्क करेंगे, ठीक है। तो ये MHT-CET 2018 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर है six, blank space is the most convenient and cheap method of artificial vegetative propagation. मतलब कि नीचे में से कौन सी एक चीफ है, कन्वीनियंट मतलब बहुत ज़्यादा खर्चा कम आएगा एंड बहुत ईजी ये मेथड है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन की। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मतलब रिप्रोडक्शन थ्रू वेजिटेटिव पार्ट, जैसे कि लीव्स, ब्रांचेस, रूट्स, इस तरह ब्रांचेस इस तरीके से, ठीक है। तो बताओ इसका आंसर। सबसे पहला है grafting, budding, cutting and micro propagation. तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है सबसे पहला ग्राफ्टिंग, बडिंग, कटिंग। तो इसका आंसर जो है वो है सी, मतलब कटिंग। तो अभी देखो, सो अगर ग्राफ्टिंग करेंगे तो हमको दो पार्ट लगेगा, एक लगेगा स्टायोन एंड स्टॉक, एंड वो बहुत ज़्यादा मेहनती पार्ट है, मतलब उसके अंदर मेहनत ज़्यादा लग रहा है। बडिंग के अंदर क्या होता है, ये जो है ये कन्वीनियंट नहीं है, ज़्यादा चीफ नहीं है, इसके अंदर क्या होता है थोड़ा हमको मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन जो कटिंग है ना वो बहुत ज़्यादा चीफ होती है। कैसी? ऐसी एक प्लांट है हमारा, प्लांट की एक ऐसी ब्रांचेस है, उस ब्रांचेस को हमने काट दिया सीधा और एक पॉट के अंदर लगा दिया, हो गया काम। मतलब कि ज़्यादा कुछ नहीं, खर्चा भी नहीं है, सिंपल में उसको काटने का खर्चा है वो तो कि हम इजीली हाथ से ही काट सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो है वो MHT-CET 2016 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था। Then question number seven, which one of the following is not true about vegetative propagation. नीचे में का कौन सा स्टेटमेंट वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मतलब उससे रिलेटेड वो ट्रू नहीं है। ट्रू नहीं है मतलब अभी देखो MHT-CET के अंदर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे बोला है नॉट ट्रू, अभी ये ऐसे भी पूछ सकते थे, नॉट ट्रू का मतलब क्या है कि जो क्वेश्चन फॉल्स है, ठीक है। अभी इजीली वो बोल सकते थे कि which of the following is a false about vegetative propagation, नहीं, लेकिन वो घुमा फिरा के क्वेश्चन डालते हैं। अगर आप केयरफुली क्वेश्चन को नहीं रीड करोगे ना तो आपको क्या लगेगा, which of the which of the following is true about vegetative propagation, ये नॉट पढ़ेगी ही नहीं आप गड़बड़ के अंदर, ओके। इसलिए इसको केयरफुली आपको सेंटेंस को पढ़ना पड़ेगा, because MHT-CET के अंदर ऐसा पूछा जाता है, घुमा फिरा के पूछा जाता है। तो सबसे पहला देखो इजी एंड चीपर मेथड, जी हाँ इजी एंड चीपर मेथड होता है। उसके बाद रैपिड प्रोपेगेशन, मतलब कि कम समय के अंदर हम बहुत ज़्यादा हम ऑर्गेनिज्म बना सकते हैं, मतलब प्लांट्स बना सकते हैं, करेक्ट है। Production of genetically similar plants, जी ये भी करेक्ट है, बिकॉज क्या है यहाँ पे हमको क्या समझना है, ये जेनेटिकली सिमिलर क्यों होते हैं? बिकॉज मैंगो के अगर हम प्लांट को काटेंगे उसके ब्रांचेस को, या फिर मैंगो की जो सीड है उसको अगर ज़मीन के अंदर डालेंगे तो मैंगो ही निकल के आएगा, मतलब वो जेनेटिकली सिमिलर होगा। फर्स्ट वाला प्लांट एंड सेकंड वाला प्लांट वो जेनेटिकली सिमिलर होगा, उसके कैरेक्टर सिमिलर होंगे, उसका रंग सिमिलर होगा, उसकी टेस्ट सिमिलर होगी, इसलिए वो क्या है, genetically similar. And D production of genetically dissimilar plant, तो ये जो है ये इसका ऑप्शन, ये गलत है, ठीक है, ये रॉन्ग है। ओके, ये यहाँ पे जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट नहीं होते, जेनेटिकली सिमिलर होते हैं। देन क्वेश्चन नंबर 8 जो कि MHT-CET 2015 के अंदर पूछा गया है, which one of the following is not a natural method of vegetative propagation. नीचे में की कौन सी नेचुरल मेथड नहीं है। अभी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के दो, दो टाइप होते हैं, दो मेथड होते हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के, एक है नेचुरल, ठीक है, नेचुरल, एंड दूसरा होता है आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल नेचुरल मतलब क्या कि वो इटसेल्फ होता है नेचर के अंदर, और आर्टिफिशियल हम खुद करते हैं। तो अभी देखो यहाँ पे कौन सा इसका आंसर क्या है वो बता देता हूँ सबसे पहले। सो, इसका आंसर जो है वो है ग्राफ्टिंग। ओके, ग्राफ्टिंग। अभी देखो क्यों, सो रनर क्या होता है, सिंपल में ऐसी ग्रास होती है, और जो ग्रास क्या होती है अगर यहाँ से वो टूट गई तो यहाँ का जो पार्ट होगा वो न्यू, मतलब वो सॉइल पे गिर गया तो फिर बाद में वो न्यू एक बोल सकते हैं हम प्लांट बनाएगा। इस तरीके से इसको हम डूब ग्रास भी बोलते हैं, ठीक है। तो वो रनर होता है। आप इसका नाम अगर गूगल पे डालोगे तो उसका इमेज आ जाएगा आपके सामने, तब समझ में आएगा आपको। तब ये क्या है, तो अगर किसी एनिमल का अगर पैर गिर गया तो ये टूट गया बीच में से, तो वो नेचुरली वो हो रहा है, नेचर के अंदर इटसेल्फ हो रहा है उसका वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। उसी तरीके से जो स्टेम ट्यूबर है, ओके, स्टेम ट्यूबर जो कि पोटैटो, सोलानम ट्यूबरोसम, पोटैटो जिसका एग्जाम्पल है, तो वहाँ पे क्या होता है कि एक न्यू प्लांट आता है ऐसा प्लांट, और नीचे से एक जो ग्राउंडेड पार्ट होती है रूट को, ठीक है, रूट को वो क्या होता है स्टेम, मतलब वो स्टेम होता है वैसे तो, स्टेम को एक नीचे से क्या होता है ऐसे ऐसे हम बोल सकते हैं सीड की तरह, ओके, सोलन मतलब जो ऐसा जो है वो राउंडेड राउंडेड सोलन पार्ट होगा वो न्यू निकल के आएगा। उसके बाद ये ऊपर का प्लांट जब झड़ जाएगा तो यहाँ से बीच में से न्यू प्लांट बन के आएंगे, न्यू प्लांट निकल के आएंगे, मतलब ये नेचुरल हो रहा है। उसके बाद फॉलियर ब्लड जो बर्ड्स है वो भी नेचुरल प्रोसेस है फॉलियर बर्ड की। लेकिन जो ग्राफ्टिंग है वो हम क्या करते हैं, दो प्लांट को काटते हैं, उसको दो प्लांट को एक जगह पे जोड़ते हैं, तो ये तो नेचर में इटसेल्फ नहीं होता ना, तो ये हम खुद करते हैं, इसलिए क्या है, ये है आर्टिफिशियल मेथड, मतलब it is not a natural method, ठीक है। Then question number 9, consider the mode of the asexual reproduction, match the column first with the second and select the correct option. तो आपको कॉलम मैच करके देखना है। अभी ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये MHT-CET 2015 के अंदर पूछा गया सवाल है। तो अभी ये, ये यहाँ पे ऑर्गेनिज्म दिए गए हैं और आगे उसके असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मेथड दिए गए हैं, तो कौन सा ऑर्गेनिज्म कौन से असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की मेथड शो करता है ये आपको यहाँ पे समझना है। तो आपको पता है ईस्ट जो है उसके अंदर क्या दिखता है हमको, बडिंग, बडिंग होता है, ठीक है। ईस्ट, ईस्ट जो है ईस्ट के अंदर बडिंग होता है। देन जो सेकंड है पेनिसिलियम, ओके, सेकंड है पेनिसिलियम, जो कि पेनिसिलियम के अंदर क्या होता है, कोनिडिया, ठीक है, क्या होता है, कोनिडिया।
देन उसके बाद जो थर्ड है, थर्ड, थर्ड के अंदर होता है फिलामेंटस है, उसके अंदर फ्रेगमेंटेशन होता है, और क्लैमाइडोमोनास के अंदर क्या होता है, जूस्पोर होता है। तो ये अच्छे तरीके से आपको समझ के लेना है। तो अभी बताओ इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर सिंपल में है ये वाला, ये वाला इसका आंसर है। अगर इसमें से एक भी अगर आपको पता चला है, अगर आपको एक पता है क्लैमाइडोमोनास के अंदर जूस्पोर होता है, तो सिंपल में ये देखो एक ही जो है ऑप्शन है जिसका ऑप्शन जो फोर है वो बी है, मतलब ये सभी करेक्ट है फिर बाद में, ठीक है, ऐसा भी अंदाजा लगा सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन जो कि है which of the following wall layer of anther show fibrous thickening. कौन फिब्रस थिकनिंग शो करता है? फिब्रस थिकनिंग, ठीक है, मैंने आपको पढ़ा है ये डिटेल में बेसिक वीडियो के अंदर। तो बताओ अभी इसका आंसर क्या है। सो ये जो सवाल है ये MHT-CET 2016 के अंदर पूछा गया था। सो फिब्रस थिकनिंग शो कौन करता है? अभी देखो एपिडर्मिस तो एक्सटर्नल लेयर होता है, अभी इसका आंसर बता दो सबसे पहले, इसका आंसर है एंडोथीशियम, ठीक है। सो एपिडर्मिस जो है वो ऊपर की लेयर होता है एपिडर्मिस, उसके बाद क्या होता है एपिडर्मिस एंडोथेशियम, एंडोथेशियम जो है वो सेकंड लेयर होता है। देन उसके बाद होता है middle layer and tapetum. Tapetum तो इनर मोस्ट लेयर होती है, इनर मोस्ट अंदर की, और ये न्यूट्रिटिव लेयर होती है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है। ओके, एपिडर्मिस ऊपर की होती है जो कि प्रोटेक्टिव होती है, मिडल लेयर जो है वो पैरेन्काइमेटस सेल से बनती है, और जो एंडोथेशियम होती है ये, ये शो करती है fibrous thickening of callus, fibrous thickening of callus जिसको हम बोलते हैं। ओके, देन क्वेश्चन नंबर 11 जो कि MHT-CET 2015 के अंदर पूछा गया था, pollen grain develop from, pollen grain कहाँ से डेवलप होते हैं? तो बताओ इसका आंसर। सबसे पहला एपिडर्मिस, एंडोथेशियम, टैपेटम या स्पोरोजिनस टिश्यू। तो इसका आंसर है स्पोरोजिनस टिश्यू। एपिडर्मिस तो ऊपर की लेयर होती है, ठीक है, ये एंथर की लेयर होती है। Okay, so pollen grain sporogenous tissue develop करता है, प्रोड्यूस करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, the wall of pollen tube is made up of. MHT-CET 2016 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है सेलुलोज एंड पेक्टिन, ठीक है, ये तो सीधा सीधा आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं question number thirteen, the germ pores in the pollen grain are regions. Germ pores जो है वो ऐसे रीजन्स होते हैं नीचे वाले, कौन सा रीजन होता है मतलब जो उसको एक्सप्लेन करे। तो ये जो है के सी डी मतलब कर्नाटका सी डी 2014 के अंदर ये पूछा गया सवाल है। तो बताओ सबसे पहला देखते हैं, सबसे पहला कहता है which are made up of lignin and suberin, then second that are withstand high temperature and strong acid and alkalis, yes, then third which lack sporopollenin and D through which sperm are released into the female gametophyte. तो इसका आंसर जो है वो इसका आंसर है हमारा सी, विच लैक स्पोरोपोलेनिन। अभी स्पोरोपोलेनिन क्या, अभी देखो पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर दो लेयर होती है, ऊपर की होती है स्पोरोपोलेनिन, क्या होती है स्पोरोपोलेनिन, ओके स्पोरोपोलेनिन, एंड अंदर की जो होती है वो क्या होती है हमारी अंदर की इंटाइन होती है। ओके, ऊपर की स्पोरोपोलिनिन से बनती है। ओके, इसको हम एक्साइन बोलते हैं। अंदर की इंटाइन होती है जो कि सेलुलोज एंड पेक्टिन से बनती है, पता है हमको। सो, कभी कभी क्या होता है, ये जो स्पोरोपोलिनिन है ये जो है वो ऐसा जो है कभी कभी यहाँ पे क्या होती है, ऊपर की लेयर जो होती है एक्साइन जो थिन एरिया शो करती है, मतलब किसी जगह पे वो ऐसी थिन बन गई है, ऐसी थिन, ठीक है, ऊपर की रेड लेयर ही नहीं है ऐसी, ये थिन बनती है कुछ, मतलब कुछ कुछ जगह पे ऊपर की लेयर, मतलब एक्साइन जो कि स्पोरोपोलिनिन से बनती है। अभी हमको पता है कि एक्साइन पूरी स्पोरोपोलिनिन से बनती है और यहाँ पे एक्साइन जो ऐसी थिन है वहाँ पे एरिया थोड़ा कम है, मतलब कि एक्साइन यहाँ पे कम है, क्यों? बिकॉज यहाँ पे स्पोरोपोलिनिन नहीं है, मतलब विच लैक स्पोरोपोलिनिन, इसलिए वहाँ पे क्या है, जर्म पोर्स है, ठीक है। एक्साइन के अंदर स्पोरोपोलिनिन होता है। अब अगर किसी जगह पे स्पोरोपोलिनिन जो है, या फिर हम बोलेंगे कि किसी जगह पे एक्साइन अगर कम दिख रही, दिखाई दे रही है हमको, थिक, थिक नहीं, थिन दिखाई दे रही है, थोड़ा कम थिकनेस है, तो क्यों है? बिकॉज वहाँ पे स्पोरोपोलिनिन पूरा का पूरा नहीं है, मतलब which lack sporopollenin. Okay, then next question number 14, the exine of pollen grain is made up of, ये तो अभी बता दिया। ओके, इसका आंसर क्या है? Sporopollenin. Then next, okay next question number 15, which one of the following has prove helpful in the preserving pollen as fossil. So नीचे, नीचे में का कौन सा एक सब्सटेंस जो कि प्रूव किया है कि वो एज अ फॉसिल्स वो काम कर सकता है। सो, सबसे पहले फॉसिल्स मतलब क्या होता है ये जान लेते हैं। फॉसिल्स मतलब क्या कि ऐसे प्लांट या फिर एनिमल्स के पार्ट्स जो कि बहुत पहले थे। सो, अगर डायनासोर है तो पहले डायनासोर थे पहले, ओके, तो उनके जो बोन्स है वो अगर जिसने रखे हैं तो वो क्या है, तो फॉसिल्स है। वो क्या है, फॉसिल्स, मतलब प्रिजर्व प्लांट के या फिर एनिमल के स्पेसिमन के पार्ट्स जो कि एक्सटिंक्ट है, जो कि अभी नहीं है इस एनवायरनमेंट के अंदर, इस अर्थ के ऊपर अभी नहीं है, वो पहले थे, लेकिन उसके पार्ट्स जो हमने रखे हैं उसको हम फॉसिल्स बोलते हैं। तो ये जो हमारा पोलन है, मतलब कि pollen grain as a fossils उसको हम प्रिजर्व कर सकते हैं। क्यों? बिकॉज इसका आंसर देखो, इसका आंसर है डी, स्पोरोपोलिनिन। बिकॉज जो हमारा पोलन ग्रेन होता है उसके ऊपर की जो लेयर होती है उसको हम क्या बोलते हैं, स्पोरोपोलिनिन, शॉर्ट में लिखूंगा। और ये जो स्पोरोपोलिनिन है ना, ये इसका एक खासियत होता है, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल मतलब कि ये एनवायरनमेंट के अंदर इजीली डिग्रेड नहीं होता, इसलिए ये पोलन ग्रेन को हम वैसा का वैसा रख सकते हैं किसी स्पेसीज का, बिकॉज इसके ऊपर किसी का भी असर नहीं होगा, बिकॉज इसके ऊपर एक लेयर है जो कि स्पोरोपोलिन एक्साइन, जो कि स्पोरोपोलिनिन से बनती है। अब ये स्पोरोपोलिन इतना हार्ड सब्सटेंस होता है कि इसको कोई भी ब्रेक नहीं कर सकता, इसलिए वो सालों साल अच्छा रह सकता है, इसलिए इसको हम एज अ फॉसिल्स उसको स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। Then next, which one of the following statement is not true. नीचे में का कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ट्रू नहीं है मतलब वो फॉल्स है। सो, कौन सा फॉल्स है देखो, pollen grain of many species cause several allergies, yes ये राइट क्वेश्चन राइट है। The stored pollen in liquid nitrogen can be used in the crop breeding program, ये भी राइट है। Then tapetum helps in the dehiscence of anther, नेक्स्ट देखते हैं, exam exine of pollen grain is made up of sporopollenin. So ये भी राइट राइट मतलब स्टेटमेंट है, ये भी राइट है, ये भी राइट है, ये भी राइट है, मतलब रॉन्ग कौन सा ये है, जो कि है tapetum help in the dehiscence of anther. अभी इसको शो करता हूँ। अभी देखो टैपेटम मतलब कि इनर मोस्ट लेयर, चार लेयर होती है, इनर मोस्ट लेयर होती है टैपेटम, टैपेटम। अभी डेहिसेंस ऑफ एंथर में कौन हेल्प करता है? अभी डेहिसेंस मतलब कि क्या होता है, वो ब्रेक होता है, तो ऊपर की लेयर सबसे पहले ब्रेक होगी कि नहीं, ठीक है, अंदर की ब्रेक हुई तो ऊपर की थोड़ी ब्रेक होगी, मतलब ऊपर की सबसे पहले ब्रेक होगी, उसके बाद अंदर की, उसके बाद वहां पे उससे वो पोलन ग्रेन बाहर निकल जाएंगे। इसलिए टैपेटम हेल्प नहीं करता, ऊपर की लेयर हेल्प करती है जो कि होती है एपिडर्मिस। कौन सी होती है ऊपर में? एपिडर्मिस, ठीक है। तो ये आपको क्लियरली समझ में आ गया है मुझे लगता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है 17। इन एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म मतलब ऐसे प्लांट जिसके अंदर सीड क्लोज्ड होता है, okay. A male gametophyte is a develop from a pollen mother cell by, जो मेल गैमेटोफाइट है वो डेवलप होता है by the pollen mother cell, लेकिन उनके अंदर कितने डिवीजन होते हैं? तो इसका आंसर देखो अभी ए बी सी डी, तो इसका आंसर है ए, मतलब one meiotic and two mitotic division. So one meiotic मतलब क्या, मियोटिक एंड माइटोटिक, अभी समझ में यहाँ पे लो आप, बहुत मतलब कि जब तक आपकी बायोलॉजी है तब तक आपको ये वर्ड जो है वो यहाँ पे यूज में आएंगे। माइटोटिक एंड मियोटिक, मियोटिक मतलब कि जिसके अंदर क्या हुआ है, मियोसिस हुआ है, मियोसिस, एंड माइटोटिक मतलब जिसके अंदर क्या हुआ है, माइटोसिस हुआ है। माइटोसिस मतलब आपको पता है इक्वेशनल डिवीजन, जिसके अंदर अगर एक क्रोमोसोम है, एक सेल है जिसके अंदर क्या है, हम बोलेंगे थर्टी क्रोमोसोम है, थर्टी क्रोमोसोम है, तो जो दो सेल बनेगा डिवीजन होने के बाद उनके अंदर भी थर्टी ही क्रोमोसोम रहेगा। कि कौन से वाले डिवीजन में, माइटोसिस, एक सेल डिवीजन होता है। लेकिन मियोसिस में क्या होता है, जो अगर हमारी सेल है जिसके अंदर थर्टी क्रोमोसोम है, जो न्यू बना है उसके अंदर फिफ्टी फिफ्टी ही हो जाएगा, जिसके अंदर क्रोमोसोम नंबर रिड्यूस हो जाएगा। तो वन मियोटिक मतलब कि एक मियोसिस एंड दो माइटोसिस डिवीजन होते हैं, तब जाके मेल गैमेटोफाइट बनता है पोलन मदर सेल से, मतलब पीएमसी से, पोलन मदर सेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है seventeen, sorry eighteen. The development of male gametes in the pollen grains in angiosperm involves. So development of male gametes in pollen grain in angiosperms, जो मेल गैमेट पोलन ग्रेन के अंदर डेवलप होता है एंजियोस्पर्म के अंदर, उनके अंदर कितने डिवीजन होते हैं, तो ये आपको बताना है। सो, इसका आंसर बताओ। सबसे पहला A only one mitotic division, B two mitotic division, C both meiotic and mitotic division, option D only one meiotic division. तो इसका आंसर है A only one mitotic division. एक ही माइटोटिक डिवीजन होता है जिसमें से मेल गैमेट बनता है in pollen grain. Pollen grain के अंदर मेल गैमेट बनने के लिए कितने डिवीजन लगते हैं, एक ही डिवीजन लगता है। कौन सा, माइटोसिस या मियोसिस? माइटोसिस। माइटोसिस को ही हम माइटोटिक बोलते हैं, ठीक है, क्लियर बात है। नेक्स्ट में question number 19, among the following statement related to pollens choose the correct one.
नीचे में जो पोलन ग्रेन है उससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसमें से बताओ आपकी कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। सबसे पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। In 40% of angiosperm pollen grains are shed at a 3 cell stage. मतलब 40% एंजियोस्पर्म एनिमल्स प्लांट्स के अंदर, ओके, एंजियोस्पर्म प्लांट्स होते हैं जिसके अंदर सीड क्लोज होता है, ओके, जिनके अंदर ये शेड हो जाते हैं, ऊपर से कवर हो जाते हैं 3 सेल की स्टेज जब आती है तब। Okay, okay, statement second, intine is made up of cellulose and pectin and it is discontinuous with the germ pores. ठीक है, तो बताओ अभी स्टेटमेंट ए करेक्ट है या फिर स्टेटमेंट सेकंड करेक्ट है या फिर बोथ आर करेक्ट या फिर बोथ आर इनकरेक्ट। तो अभी सो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा वो होगा statement first is correct. Okay, first correct क्यों होगा? बिकॉज सेकंड में क्या है, देखो सेकंड जो होता है स्टेटमेंट हमारा, जिसके अंदर देख सकते हो आप कि ये पोलन ग्रेन को दो लेयर होती है, एक होती है एक्साइन, एक होती है intine. Intine cellulose and pectin से बनती है, ये करेक्ट है, वहां पे बोला है intine is made up of cellulose and pectin, लेकिन आगे बोला है it is discontinuous with the germ pores. ये डिसकंटिन्यूअस नहीं होती है, इंटाइन नहीं होती है, एक्साइन डिसकंटिन्यूअस होती है, एक्साइन डिसकंटिन्यूअस होती है, उसको जर्म पोर्स बोलते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये सेकंड स्टेटमेंट हमारा क्या है, रॉन्ग है। तो यहाँ पे देखो स्टेटमेंट सेकंड इज करेक्ट, तो ये भी रॉन्ग हो गया ऑप्शन। बोथ दोनों भी करेक्ट नहीं है, ये भी है, दोनों इनकरेक्ट भी नहीं है, मतलब ऑप्शन ए है, statement first is correct. Then next देखते हैं। सो ये जो है वो M H T C E T, sorry K C E T, Karnataka C E T 2018 के अंदर लेटेस्ट है, और ऊपर का भी MHT-CET 2018 के अंदर पूछा गया सवाल है। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है क्वेश्चन नंबर 20, जो कि है the ovule of angiosperm is technically equivalent to, technically equivalent to, ovule जो होता है वो किसके बराबर होता है? तो बताओ इसका आंसर, मेगास्पोर, मेगास्पोरेंजियम, मेगास्पोरोफिल या मेगास्पोर मदर सेल। तो इसका आंसर है B, that is the megasporangium. Because ovule के अंदर क्या होता है, ओव्यूल के अंदर ऐसा होता है, ऊपर के जो 3 सेल्स होते हैं, हम उसको एंटीपोडल सेल बोलते हैं, नीचे के दो सिनर्जिड्स, बीच में का एग, और यहाँ पे पोलर न्यूक्लियस, सेकेंडरी न्यूक्लियस हम जिसको बोलते हैं, सॉरी सेकेंडरी न्यूक्लियस, ठीक है, दो पोलर न्यूक्लियस वो फ्यूज होकर सेकेंडरी न्यूक्लियस बनता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ओव्यूल। मतलब ये ओव्यूल का भी स्ट्रक्चर होता है, it is also called as megasporo, megasporangium, जो कि मेगास्पोर, जो कि फीमेल गैमेट बनाता है, फीमेल गैमेट, ठीक है। तो फीमेल गैमेट जो है वो बनाता है, जो कि हम ओव्यूल को ही बराबर है मेगास्पोरेंजियम, इसको हम मेगास्पोरेंजियम भी बोलेंगे, मेगास्पोरेंजियम, मेगास्पोरेंजियम, जिसके अंदर क्या फॉर्म होता है, मेगास्पोरेंजियम के अंदर क्या फॉर्म होता है, मेगास्पोर फॉर्म होता है, ठीक है। तो मेगास्पोरेंजियम का ही स्ट्रक्चर ऐसा भी है, ऐसा ही है, और ओव्यूल का भी ऐसा ही है, मतलब दोनों टेक्निकली इक्विवेलेंट है। देन नेक्स्ट है question number 21, The number of synergids and antipodal present in a typical angiosperms embryo sac at maturity respective are. जो हमारा एम्ब्रियो सैक होता है, एम्ब्रियो सैक, इस स्ट्रक्चर को हम एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। सो 7 सेल 8 न्यूक्लियर स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रियो सैक। ऊपर के 3 सेल जिसको इसको एंटीपोडल सेल बोलते हैं, नीचे के दो सिनर्जिड बीच में का, बीच में का एक यहाँ पे होता है सेकेंडरी न्यूक्लियस। तो अभी बताओ कि सिनर्जिड्स एंड एंटीपोडल्स ये दोनों का रेशियो क्या होता है, मतलब एंटीपोडल कितने होते हैं और सिनर्जिड कितने होते हैं। तो बताओ अभी ये एंटीपोडल एक दो तीन एंड सिनर्जिड होते हैं दो, तो इसलिए क्या है, सिनर्जिड पहले है तो इसलिए दो पहले आना चाहिए, राइट। तो दो एंड थ्री, टू एंड थ्री, synergid दो ये थ्री, तो इसका आंसर है A. Then question number 22, which of the following in embryo sac of angiosperm show filiform apparatus, filiform apparatus. Okay, so ये T C E A M C E T के अंदर पूछा गया है। तो T C E A M C E T क्या है? सो ये जो है वो सिंपल में Telangana engineering and medical common entrance test 2017 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। Then 22, which of the following in embryo sac of the angiosperm show filiform apparatus. तो इसका आंसर जो है सिंपल में है सिनर्जिड्स। ओके, सिनर्जिड्स जो है वो फिलीफॉर्म एपरेटस शो करता है। ओके, उसके जैसा स्ट्रक्चर शो करता है सिनर्जिड्स। उसके बाद यहाँ पे देखो ये MHT-CET 2016 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। Then next 23, egg in a female gametophyte is accompanied accompanied by, मतलब कि egg in female gamete, female gamete के अंदर जो एग होता है वो उसके बाजू में कौन होता है, पता है आपको यहाँ पे एग होता है, उसके बाजू में कौन होता है, उसके बाजू में होते हैं synergids. So B is the answer of question number 23. Then next 24 question, which one of the following is the first cell of female gametophyte generation in angiosperm. ये MHT-CET 2016 के अंदर पूछा गया है, कौन सी सेल फर्स्ट सेल है फीमेल गैमेटोफाइटिक जनरेशन की। तो इसका आंसर है कौन सी है, मेगास्पोर मदर सेल, इसको हम क्या बोलते हैं, एमएमसी, जो कि बेसिक वीडियो में हमने देखा था डेवलपमेंट ऑफ मेगास्पोर के अंदर, वो टॉपिक देखो आप समझ में आएगा। Then question number 25, functional megaspore in angiosperms develop into, जो फंक्शनल मेगास्पोर होता है एंजियोस्पर्म के अंदर वो डेवलप होता है किसके अंदर, तो इसका आंसर क्या है, embryo sac. Embryo sac is the answer of question number 25, जो कि फंक्शनल मेगास्पोर, जो मेगास्पोर होता है वो किसके अंदर डेवलप होता है, एम्ब्रियो सैक। और एम्ब्रियो सैक क्या होता है, seven cell eight nucleated structure, जो कि मैंने आपको पहले भी निकाल के दिखाया था। ये है 26 नंबर का क्वेश्चन, देखो ऊपर का 25 जो था वो नीट यूजी मतलब नीट अंडर ग्रेजुएटेड 2070 के अंदर पूछा गया है, नीट के अंदर पूछा गया सवाल है, कितना ईजी है। उसके बाद सेकंड 26, in angiosperms megaspore form after meiosis, angiosperm के अंदर मेगास्पोर मियोसिस के बाद होता है। Okay, of megaspore mother cell are arrange, जब होता है, अभी देखो ये होता है मेगास्पोर मदर सेल मतलब एमएमसी, तो इसके बाद इसके अंदर क्या होता है मियोसिस, और आपको पता है मियोसिस हो जाने के बाद कितने सेल फॉर्म होते हैं, एक सेल से चार सेल फॉर्म होते हैं। लेकिन यहाँ पे है कि वो कैसे अरेंज होते हैं फॉर्म होने के बाद, तो इसका आंसर है सी, यहाँ पे ऐसे फॉर्म होते हैं, ऐसे वो अरेंज होते हैं। ये कैसा है, लीनियर है एक लाइन के अंदर, और कितने सेल है, चार सेल, इसलिए हम क्या बोलते हैं इसको लीनियर टेट्राड, इसलिए बी इसका आंसर है linear tetrad. Then question number 27, Which is the most common type of embryo sac. So कौन सा मोस्ट कॉमन टाइप का एम्ब्रियो सैक होता है? तो सिंपल में यहाँ पे इसका आंसर है सी नंबर, मतलब monosporic with the three sequential mitotic division. Monosporic मतलब single, single spore, okay, monosporic single spore and with the three sequential, मतलब सीक्वेंस एक अच्छे तरीके से, मतलब एक इवेंट के अनुसार, अनुसार उसके यहाँ पे थ्री माइटोटिक डिवीजन होते हैं, मतलब, मतलब तीन बार माइटोसिस डिवीजन होता है, माइटोटिक डिवीजन, ठीक है, माइटोसिस, माइटोसिस होता है, ठीक है। तो ये क्या है, most common type of embryo sac होता है एंजियोस्पर्म के अंदर, monosporic with three sequential mitotic division. 28 number का क्वेश्चन देखो, a typical embryo sac at maturity is, ऊपर का जो है वो नीट उड़ीसा 2029 के अंदर पूछा गया था। ट्वेंटी एट, 28 का क्या है, a typical embryo sac at maturity is, embryo sac ये टीसी, टीसी मतलब क्या होता है कि Telangana, so engineering and medical common entrance test 2019, ये तो लेटेस्ट है क्वेश्चन। तो जो एम्ब्रियो सैक होता है मतलब सेवन सेल एट न्यूक्लियर स्ट्रक्चर, तो, तो मैंने बहुत बार आपको बताया है कि सेवन सेल एट न्यूक्लियर स्ट्रक्चर को हम एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। इसके अंदर सेवन सेल होते हैं, एट न्यूक्लियर होते हैं। लेकिन यहाँ पे देखो थोड़ा उल्टा दिया है, सेल बाद में दिए है, न्यूक्लियर पहले दिए, तो यहाँ पे क्या है एट न्यूक्लिएटेड सेवन सेल, तो ये इसका बी आंसर है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे जो हमारा पार्ट फर्स्ट है वो एंड होता है, जो नेक्स्ट पार्ट है उसके अंदर हम रिमेनिंग Previous Year Question देखेंगे चैप्टर फर्स्ट के। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा एंड ये वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करना ताकि उनको भी अच्छे तरीके से MHT-CET के अंदर बायोलॉजी के अंदर हंड्रेड परसेंट नाइन्टी अबव परसेंटाइल मिलने को होना। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन के बाजू में ज्वाइन टर्म पे क्लिक करें। पेमेंट हो जाने के बाद आप बन जाएंगे चैनल के स्पेशल मेंबर और आपको मिलेंगे MHT-CET से related tricks, tips and strategies videos. Video को लास्ट तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।